Welcome to WEP Academy. मैं हूं आपकी ट्यूटर मारिया। आज मैं आपको MS Word 2021 में tips and tricks के बारे में पढ़ाऊंगी। आज मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह हम हर पेज को अपनी मर्ज़ी का साइज़ दे सकते हैं। हम MS Word में रहते हुए हर डॉक्यूमेंट्स का साइज़ और ओरिएंटेशन चेंज किस तरह कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने एक पेज का जो ओरिएंटेशन, जो साइज़ है वो मैंने पोर्ट्रेट रखा है, दूसरी का लैंडस्केप और तीसरी का कस्टम साइज़। हम कस्टम साइज़ किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं के बारे में पढ़ाऊँगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। जैसा कि आप यहाँ पर न्यू फाइल क्रिएट करते हैं, जैसे आपने यहाँ पर न्यू फाइल ली, उसके बाद आप कंट्रोल एंटर से न्यू पेजेस लेते हैं। लेने के बाद आप लेआउट पे क्लिक करते हैं और ओरिएंटेशन पे क्लिक करते हैं। जैसे कि यहाँ पर मैंने लैंडस्केप की तो मेरे सारे के सारे पेजेस लैंडस्केप में कन्वर्ट हो जाते हैं। अगर मैं ओरिएंटेशन इसकी पोर्ट्रेट करती हूँ तो सब के सब पोर्ट्रेट हो जाते हैं। जबकि मैं तो चाहती हूँ कि कोई एक पेज का साइज़ पोर्ट्रेट रहे, दूसरे का लैंडस्केप और तीसरे का कस्टम साइज़ आ जाए। तो इसको किस तरह से हम स्टार्ट कर सकते हैं, बना सकते हैं, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आपने न्यू फाइल लेनी है, लेने के बाद आपने करेंगे, आपने लेआउट पे क्लिक करना है और ब्रेक्स पे क्लिक करना है। करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे रहते हुए इसकी ओरिएंटेशन लैंडस्केप कर सकते हैं। इसी तरह अगर आप नेक्स्ट पेज लेना चाहते हैं तो आप पेज ब्रेक्स पे क्लिक करें और उसके बाद नेक्स्ट पेज पे क्लिक करें। जैसे ही आप नेक्स्ट पेज पे क्लिक करती हैं तो आपके पास यूँ पेजेस आ जाते हैं। ये आपके पास पोर्ट्रेट में है, ये लैंडस्केप में, और ये पेज आप चाहते हैं कि ये कस्टम साइज़ का हो जाए, मतलब कि आप कोई इनविटेशन कार्ड बनाना चाहते हैं, कोई विजिटिंग कार्ड बनाना चाहते हैं, कोई बिजनेस कार्ड क्रिएट करना चाहते हैं या कोई बर्थडे कार्ड बनाना चाहते हैं, तो आप इसे अपनी मर्ज़ी का साइज़ दे सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर साइज़ पे क्लिक करें, करने के बाद आप मोर पेपर साइज़ पे क्लिक करें और यहाँ पर आपके पास page setup का बॉक्स ओपन हो जाता है। आपने पेपर टैब पे क्लिक करना है और यहाँ पर इसे साइज़ देना है, जैसे कि सेवन बाय थ्री का साइज़ मैं इसे देती हूँ। उसके बाद मैं इसका मार्जिन चेंज करती हूँ, जैसे कि यहाँ पर हम इसका मार्जिन पॉइंट फाइव फाइव करते हैं। पॉइंट फाइव फाइव हमने इसका मार फाइव मार्जिन करना है और ओके पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये पेज जो है वो एक कस्टम साइज़ में कन्वर्ट हो जाता है। इस तरह से आप कोई भी विजिटिंग कार्ड बना सकते हैं, कोई इनविटेशन कार्ड क्रिएट कर सकते हैं। ये था मेरा आज का लेक्चर। अगर आप इस लेक्चर से कुछ सीख पाएँ तो मेरे इस लेक्चर को शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गुड बाय।